हेलो एवरीबॉडी, ये है अपनी न्यू KIA Seltos और ये इसका एच टी एक्स वेरिएंट है। और आज मैं आपको बताऊंगा कि इसके जो एम आई डी वगैरह है उसमें आपको क्या-क्या Features मिलते हैं और किस तरह से आप इसको चेंज कर सकते हैं, सेटिंग्स ब्राउज वगैरह कर सकते हैं। तो सबसे पहले कार को अनलॉक करके अंदर घुसते हैं। घुसते ही मैं आपको इसका एनिमेशन दिखाऊंगा। ये देखो, इसमें दिखा रहा है कि कौन सा डोर अपना खुला है और जब मैं डोर को बंद करूंगा तब आप इसका एनिमेशन देखना है। कितना बढ़िया इसका ये एनिमेशन जिगजैग करके जो आया था, बहुत ही मस्त लगा। देखो, ये जो अपना एम आई डी है, छोटा सा आप देख सकते हैं, ये अपना बेस मॉडल से लेके एच टी एक्स वेरिएंट तक ऐसा ही आता है। इसका जो ऊपर वाला वेरिएंट है जो कि एच टी एक्स प्लस और उसके ऊपर जी टी लाइन है, उन वेरिएंट्स में थोड़ा सा बड़ा एम आई डी मिलता है और थोड़े से ज़्यादा मतलब ऐसे गिमिकी से कुछ लुकिंग आती है। मेरे को पहले लगा था कि मेरे को वही लेना चाहिए क्योंकि उसका लुक बढ़िया है, लेकिन जब मैं इसको दो तीन दिनों से ब्राउज कर रहा हूँ मेरे को लगा कि ये भी कुछ कम नहीं है भाई, बहुत सारा इसमें इंफॉर्मेशन है। सबसे पहले एक बार दबाने से ऐसी आती है, साउंड को ऑफ करते हैं। सेकंड टाइम दबाने पे देखो सिस्टम चेक दिखाती है और अपना ये जो वार्निंग लाइट्स वगैरह है और इस तरह से अपने को कुछ पहले इन्फॉर्मेशन देखने को मिलता है इसमें। सबसे पहले इस तरफ अपना हो गया है टैकोमीटर, ये अपना डिजिटल सॉरी डीजल इंजन है, इसीलिए अपने को ये 6000 तक मार्किंग मिलती है और ये अपना एनालॉग मिलता है। और ये स्पीडोमीटर भी अपने को 240 तक मिलती है, ये भी अपना एनालॉग मिलता है। और ये अपना फ्यूल रीडिंग है, ये अपना इंजन का टेम्परेचर है। बीच में ये पोर्शन अपना डिजिटल मिलता है और इधर अपने को सारे वार्निंग लाइट्स वगैरह मिलते हैं। देखो, इसको ब्राउज करने के लिए पहले कार्स में क्या होता था, ऐसे डंडा वंडा से करना पड़ता था, लेकिन इसमें वो सिस्टम नहीं है। आपको इस चीज़ से आप ब्राउज कर सकते हैं। एक बार दबाओगे, देखो पहले ये है, इसको दबाने से अपना ये कंपास चालू हो गया। ये अपना नॉर्थ है, इधर साउथ है। अभी हम ईस्ट और साउथ, साउथ ईस्ट की तरफ फेस कर रहे हैं सामने। इस तरह से कंपास मिलता है। फिर से दबाओगे तो टायर प्रेशर देखो, इंडिविजुअली हर टायर की ये प्रेशर अपने को दिखाता रहता है। इसमें सामने के दो टायर्स में, सॉरी सामने के एक टायर में 38 है, बाकी सारे में 39 है। एक और बार आप इसको दबाओगे तो वापस आप इसी इंफॉर्मेशन पे आ सकते हो। ऊपर ये दिखाता है 426 किलोमीटर, ये इसका रेंज है, मतलब अभी जितना फ्यूल है इस फ्यूल में कार अपनी कितनी दूर चलेगी। ये हो गया अपना बाहर का टेम्परेचर और ये अपना ओडोमीटर रीडिंग, मतलब शुरू से कार अपनी कितनी चल चुकी है। और ये अपना है ट्रिप रीडिंग, मतलब मैंने जब लास्ट इसको रीसेट किया था उससे मैंने इसको 87.2 किलोमीटर चला दिया है और अपना उसमें अपने को 15.6 की माइलेज दी है। और इसका माइलेज मेरे को लगता है जो एम आई डी में दिखाता है और रियल लाइफ में देती है ऑलमोस्ट बराबर ही होगी। उस पर भी मैं शायद एक वीडियो बना सकता हूँ कि कितना इसका डिफरेंस आ जाता है, इसका माइलेज टेस्ट करेंगे। और ये अपना हो गया इस ट्रिप का कितना ड्राइविंग टाइम, मतलब इस ट्रिप में मैंने चार घंटा फिफ्टी फोर मिनट्स ऑलमोस्ट पाँच घंटे के लगभग कार चलाया है। अब देखो, ट्रिप को ब्राउज़ करने से हमको पहले इसको अप कर दिया, ये अपना दिखाता है। एवरेज तो आपको आपको दिखा दिया ट्रिप में मिली है 15.6 ये अपना इंस्टेंट दिखाता है। अभी कार बिल्कुल आइडल पे इसीलिए ज़ीरो पे है, लेकिन अभी आप स्क्रीन पे देख सकते हैं जब कार अपनी चलती है मोशन में तब ये ट्वेंटी थर्टी तक भी दिखा देती है depending on your driving style. अगर आप फुल्ली एक्सीलेटर छोड़ देते हो, जस्ट न्यूट्रल करके चलते हो या फिर वैसे ही चलते हो गियर लगा के विदाउट एक्सीलेटर, तो ये थर्टी पे पहुँच जाती है। और जितना आप इसको रेव करोगे, ज़्यादा एक्सीलेटर ज़्यादा प्रेस करोगे, उतना कम होती रहती है। ये अपना इंस्टेंट फ्यूल इकोनॉमी हो गया। वापस इसको करने से अपना डिजिटली ये स्पीड दिखा देती है। कार जब चलती है अभी स्पीड ज़ीरो है, जब चलेगी चालीस पैंतालीस तो ये अपना एग्जैक्ट स्पीड दिखाती रहेगी कि कितनी स्पीड पे अपनी कार चल रही है। वापस करने से ये अपना सेकेंड ट्रिप, दूसरी ट्रिप में हमने जस्ट 2.6 किलोमीटर ट्रैवल किया है 10 मिनट में और अपने को 14.4 की इसमें माइलेज दी है। अगर आप ट्रिप रीसेट करना चाहते हो तो अपने को क्या करना है, ये जो ओके बटन है इसको होल्ड करके रखना है। ये देखो मैं इसको होल्ड करके रख रहा हूँ तो अपनी ये फुल्ली रीसेट हो गई। ड्राइविंग इन्फॉर्मेशन भी फुल रीसेट हो चुकी है, माइलेज, आवर सब कुछ अपनी वापस बैक टू ज़ीरो। इसको वापस हम दबाएंगे तो अपनी वापस इनिशियल ट्रिप पे भी आ जाती है। एक और चीज़ मैं आपको दिखाता हूँ एमआईडी में और क्या क्या फंक्शन मिलते हैं। मान लो आपने इसमें मैप डाल दिया, ठीक है, साउथ सिटी मॉल करते हैं, ठीक है, ये अपना स्टार्ट गाइडेंस हमने कर दिया।
Starting route guidance.
तो जब आप इसको ऐसे ब्राउज करते हो, देखो पहले तो यहाँ पे आ चुकी है अपना जो नेविगेशन है, हमने जो डेस्टिनेशन दिया है वो हमारी करंट लोकेशन से 6.2 किलोमीटर दूर है। अगर मैं ऊपर कर देता हूँ, एक सेकंड सॉरी, अगर मैं ये दबा देता हूँ तो ये देखो अपने को इसका जो नेविगेशन डेटा है, कहाँ टर्न लेना है, क्या करना है, यहाँ पे दिखाती रहती है। मतलब अपने को उल्टा चलना है, देख रहे हो। ये भी एक बढ़िया चीज़ है। आप मान लो ड्राइविंग कर रहे हो, बार बार आपको रोड से हटकर इधर देखने की ज़रूरत नहीं है, जस्ट आप इधर से भी देख सकते हो कि कितनी दूर जाके आपको कितना टर्न लेना है, कहाँ पे आपका डेस्टिनेशन है, क्या चीज़, ये अपने को इसमें साइमल्टेनियसली पता चलता रहता है। वापस दबाने से टायर प्रेशर हो गया ये और ये। देखो इसमें जब आप नेविगेशन ऑन कर देते हो ना, तब अपने को कंपास देखने को नहीं मिलता, जस्ट टायर प्रेशर, फिर अपना फ्यूल इकोनॉमी, इसको आप कुछ भी कर सकते हैं, एवरेज देख सकते हैं, इंस्टेंट देख सकते हैं। वापस मैंने दिखा दिया स्पीड, ये सब चीज़ आप देख सकते हैं। और अपना बैक टू मैप्स। एक और फीचर जो अपने को मिलता है वो है इसकी जो ब्राइटनेस है उसको भी आप एडजस्ट कर सकते हैं इस बटन से। जैसे अगर आप इसको ऊपर की तरफ दबाएंगे तो आपका ब्राइटनेस देखो, इल्यूमिनेशन ये मैक्सिमम होता रहेगा, मैक्सिमम। और इसको अगर आप नीचे के ये इसको प्रेस करोगे तो देखो ये अपना घटता चला जाएगा। इसको मिडिल पे 10 पे रखते हैं। और एक और चीज़, इससे आप ट्रैक्शन कंट्रोल ऑफ या ऑन कर सकते हैं। बाय डिफ़ॉल्ट जब भी आप कार को स्टार्ट करते हो आइडल से तो ये ट्रैक्शन कंट्रोल ऑन हो जाता है, और अगर आप इसको दबा दोगे तो ऑफ हो जाएगा। और इधर आपको इसकी डिस्प्ले भी मिलती है कि ट्रैक्शन कंट्रोल डिसेबल्ड, और यहाँ पे इसका सिंबल भी आता रहता है।
तो यही कुछ फ़ंक्शन फीचर वगैरह थे KIA Seltos HTX के एमआईडी में। काफ़ी सिंपल, आपको पहली बार देख के लगेगा ज़रूर कि काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड है, इतने सारे बटन्स कैसे यूज़ करें, लेकिन बहुत ही सिंपल है। जस्ट इससे अपने को ब्राउज़ करना है और इससे आप अप डाउन कर सकते हैं कि किस तरह की इन्फॉर्मेशन आपको देखनी है और ओके दबा के अपने को रीसेट वगैरह भी करना है। ये सारे फीचर्स अपने को क्रूज़ कंट्रोल के मिलते हैं, इसका एमआईडी से कोई लेना देना अपना नहीं है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसको लाइक कीजिएगा और ऐसी वीडियोस देखने के लिए चैनल पर सब्सक्राइब भी कर देना।